नमस्ते, welcome to my channel live life healthy and beautifully. आज मैं बना रही हूँ, सॉरी <laughs> आज मेरे हस्बैंड बना रहे हैं मलाई कोफ्ता। बीच में कुछ स्टेप रह गए हैं क्योंकि ये रेसिपी हमने बहुत ही कम टाइम में बनाई थी। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं मलाई कोफ्ता। एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होने पर इसमें डालेंगे जीरा। खड़े मसाले में मैंने लिए हैं हरी इलायची, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, तेज़पत्ता, जावित्री, बड़ी इलायची, इन सबको तेल में डाल देंगे। साथ ही डाल देंगे काजू, अदरक और लहसुन। एक मिनट इन्हें भूनने के बाद इसमें प्याज डाल देंगे, साथ में हरी मिर्चें भी डाल देंगे। प्याज को भी हल्का पिंक होने तक भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इन्हें भूनना नहीं है, ज़्यादा भूनने से ग्रेवी का कलर ख़राब हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे हल्दी, धनिया और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। हल्दी का और कश्मीरी मिर्च का कलर आने तक इन्हें भून लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। साथ ही डाल देंगे नमक और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर पकने के बाद इस मिक्सचर को ठंडा कर लेंगे और इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे हमें छान लेना है, जिससे ग्रेवी बहुत ही स्मूथ बन जाएगी। ग्रेवी को 10 मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद इसमें दूध डालेंगे। दूध डालते टाइम जो गैस की फ्लेम है वो मीडियम या फिर लो होनी चाहिए, नहीं तो दूध फट जाएगा। और साथ साथ इसे चलाते रहें। अब धीमी आंच पर 15 से 20 मिनट तक इस ग्रेवी को पका लेना है। कोफ्ते बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर और दो बॉयल किए हुए आलू। इसमें काली मिर्च और नमक डालकर इसे ऐसे मसल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। इस तरह मसलने से इसकी चिकनाई, पनीर की चिकनाई इससे अलग हो जाएगी। तब तक इसे हमें मसलना है। अदरक भी आप डाल सकते हैं, इसका टेस्ट भी कोफ्ते में बहुत ही अच्छा लगता है। फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें से एक टुकड़ा लेंगे और उसकी एक बॉल बना लेंगे। इसे अच्छे से दबाते हुए इसकी बॉल बनानी है। अब जैसे स्टफिंग करते हैं पराठे की, उसी तरह इसमें हम स्टफिंग करेंगे। ये ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पर लिया है स्टफिंग के लिए धनिया, किशमिश, पिस्ता, काजू, बादाम और हरी मिर्च। आप अपनी पसंद की फिलिंग इसमें डाल सकते हैं। स्टफिंग डालने के बाद इसे फिर से टाइटली बंद कर देंगे, नहीं तो ये तेल में जाने के बाद फट जाएगा।
अब इसे चावल के आटे में इस तरह रोल कर लेंगे। सभी बॉल इसी तरह हम तैयार कर लेंगे। अब गरम तेल में कोफ्ते डाल देंगे। एक टाइम में सिर्फ पाँच से छः कोफ्ते ही आप डालें, नहीं तो कोफ्ते फट सकते हैं। दोनों तरफ से कोफ्तों को पका लेंगे। कोफ्ते तैयार हैं, ग्रेवी तैयार है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। जब आपको सर्व करना है उसी टाइम आप ग्रेवी और कोफ्तों को मिक्स कीजिए, नहीं तो कोफ्ते ग्रेवी में पिघल जाएंगे और आपकी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। धनिए से गार्निश कर लेंगे। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.